हेलो बच्चों, इस अध्याय में रसाइनिक अभीक्रिया के लक्षन और उसके प्रकार को समझने के लिए हम बहुत सारे क्रिया कलाब करेंगे तो चलिए हम इस क्रिया कलाब से अपनी शुरुवात करते हैं इस क्रिया कलाब के लिए हमें जिन चीजों की आउशकता होगी उसमें सबसे पहले ये देखिए मेरे पास ये है मैगनेशियम रिबिन जो लगबग 2 cm लंबी है और इसे हमने चिम्टी की सहता से इस प्रकार फसा रखा है और ये देखिए स्पिरिट लेम इसको जलाने के अगिश और देखिए ये क्या है मेरे पास? ये है लिटमस पेपर ये नीले रंग का और एक लाल रंग का इसकी जोरत हमें कपड़ती है बिल्कुल सही वीलियन की प्रकृति जानने के लिए कोई वीलियन जो है वो अमली है या अच्छारी इसकी जानकारी हमें लिटमस करते हैं और इस प्रेट लेंब को जला लेते हैं कि कि इस प्रेट माल पेपर से रगड़ कर अच्छी तरह साफ कर लें और साथ ही आपको ध्यान रखना होगा कि इसे जलाते समय आप अपनी आखों को जितना हो सके उतना दूर रखें मैंगनिशीus ribbon को हम जला रहे हैं कर देखें यह मैंगनिशीus ribbon साथ जल रही है हमें अपने आखों को दूर रखना होगा और यह जो राख हमें प्राप्थ हुई है इसे हम पैट्रेट बश्य में प्रात गृकत त्रिद कर लेते हैं ये देखिए ये पैट्री डिश में हमें ये राक प्राप्त होई ये इस परिक्षन के दौरान क्या आपने मैंगनेशियम की अवस्था में कोई परिवर्थन देखा और साथ ही देखिए कि पैटर डिश में यह जो राख प्राप्त हुई है यह क्या है मैंगनीशियम को जब हमने जलाया तो वाईयों में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ उसके अभिक्रिया हुई और मैंगनीशियम ऑक्साइड एक नया उत्पाद हमें प्राप्त हुआ इस उत्पाद का जब हम जली वीलियन बनाएंगे तो हमें यह देखना है कि उस वीलियन के प्रकृति कैसी होती है चलिए इसके लिए थोड़ा सा पानी जो है वो हम इस राख में डालते है और इसे हमें अच्छी तरह से मिलाना होगा इसको मिलाकर जली वीलियन जो है हम प्रा कि यह विलियन हमारा प्राप्त हो गया है अब इस विल्यन की प्रकृति जो है वह हमें जचनी है कौन मदद करेगा लिटमस पेपर बिल्कुल सही हम नीले लीटमस पेपर से शुरू कर रहे हैं नीले रिटमस पेपर को इस विलियन पर इस प्रकार से हमने डाल दिया है, अब हमें देखना है कि इसके रग में कोई परिवर्टन हो रहा है या नहीं हो रहा है, देखें मुझे तो इसमें कोई परिवर्टन दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, चलिए अब लाल रिटमस पे पर ये ले लिया हमने और इसको इस वीलियन में डुबा दिया देखिए इसमें तो परिवर्तन दिखाई दे रहा है लाल लेटमस पेपर जो है वो नीला हो गया है तो हमने देखा कि यह जो वीलियन है यह शारी प्रकृति का है किसी भी रासायनी कभिक्रिया में अभिकारक जो होते हैं उनकी कभी-कभी अवस्था में भी परिवर्तन होता है और हमें नय उत्पाद भी मिलते हैं